नमस्कार, मैं हूं गरिमा, स्वागत है आपका नाइन भारत समाचार में। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से।
Sponsored by Exclusio Acrylic. Innovate your living spaces. Nurani Libas. Ready-made textiles, stitching.
B J P को बहुमत न मिलने पर कांग्रेस ने कहा, ये मोदी की नैतिक हार है। शिवकुमार, हमारे नेता बैठकें कर रहे हैं, राजनीति में कुछ भी हो सकता है। हैदराबाद, बार बार बिजली कटौती पर नागरिकों में नाराजगी। असदुद्दीन ओवैसी ने हैदराबाद संसदीय सीट पर जीत की लय बरकरार रखी। एयर कनाडा दिल्ली टोरंटो उड़ान को बम की धमकी मिली।
Sponsored by Exclusio Acrylic. Innovate your living spaces. Nurani Libas. Ready-made textiles, stitching.
Lok Sabha चुनावों में बीजेपी को अपने दम पर बहुमत न मिलने के बाद कांग्रेस ने दावा किया, यह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ जनादेश है। इसके साथ ही कांग्रेस ने सरकार बनाने के अवसरों का पता लगाने की तैयारी दिखाई है और कहा कि वो बुधवार को अन्य इंडिया ब्लॉक साझेदारों से मिलने के बाद आगे की कार्यवाही पर निर्णय लेगी। कांग्रेस और अन्य विपक्षी दल अपने पूर्व सहयोगियों जे डी यू और टी डी पी को वापस अपने साथ लाने का प्रयास करेंगे, सूत्रों ने बताया।
The country has unanimously and clearly stated, we do not want Mister Narendra Modi and Mister Amit Shah to be involved in the running of this country. We do not like the way they have run this country. We do not appreciate the way they have attacked the constitution. We do not appreciate the way they have run this country for the last ten years. So that is a huge message to Mister Narendra Modi. I'd like to thank everybody who has participated in this election. I am extremely proud of the people of India. I'm extremely proud of the people who have resisted this onslaught on the Constitution.
Lok Sabha चुनावों में बीजेपी नीत एन डी ए के औसत से कम प्रदर्शन पर टिप्पणी करते हुए कर्नाटक कांग्रेस अध्यक्ष और उप मुख्यमंत्री डी के शिवकुमार ने मंगलवार को कहा, हमारे नेता बैठकें कर रहे हैं, भारतीय राजनीति में कुछ भी हो सकता है। पत्रकारों से बात करते हुए शिवकुमार ने कहा, बीजेपी अपने दम पर बहुमत हासिल करने में विफल रही और उन्हें जनादेश को स्वीकार करना होगा।
तेईस वर्षीय भारतीय छात्रा नितिशा कुंडला, जो अट्ठाईस मई से लॉस एंजलिस में लापता थी, उसका पता चल गया। California State University San Bernardino police विभाग के पुलिस प्रमुख जॉन गुटिरेज ने बताया है कि वो मिल गई और सुरक्षित है। हैदराबाद की रहने वाली नितिशा उच्च अध्ययन के लिए कैलिफोर्निया स्टेट यूनिवर्सिटी गई। उन्हें आखिरी बार अट्ठाईस मई को लॉस एंजलिस में देखा गया और तीस मई को पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई गई थी। पिछले कुछ दिनों में खासकर रविवार की रात भारी बारिश के कारण शहर में बार बार बिजली कटौती के चलते कई नागरिकों ने सोमवार को एक्स, पूर्व में ट्विटर पर इस मुद्दे को लेकर चिंता जताई। उन्होंने संबंधित अधिकारियों से इस समस्या का तुरंत समाधान करने की अपील की। कई नागरिकों ने चिंता जाहिर की है और बताया कि पिछले एक सप्ताह से मुरादनगर, आघापुर, नामपल्ली, निजामपेट, कोमलपल्ली, सिकंदराबाद और रेड हिल सहित शहर के विभिन्न क्षेत्रों में छोटे छोटे अंतराल पर बिजली कटौती हो रही है। All India Majlis Ittehadul Muslimeen A I M I M के प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने हैदराबाद में अपने गढ़ में तीन पॉइंट अड़तीस लाख से ज्यादा वोटों की बढ़त बनाए रखते हुए बीजेपी की माधवी लता कोम्पेला को हराकर अपनी जीत की लय को जारी रखा है। असदुद्दीन ने लगातार पांचवी बार बड़े अंतर से जीत हासिल की और A I M I am ने हैदराबाद से लगातार ग्यारहवीं जीत दर्ज की है। पार्टी उन्नीस सौ चौरासी से इस सीट पर जीतती आ रही है और इस चुनाव में मतदान प्रतिशत रिकॉर्ड कम रहने के बावजूद असदुद्दीन को छह लाख इकसठ हजार नौ सौ इक्यासी वोट मिले, जो इकसठ पॉइंट अट्ठाईस प्रतिशत का वोट शेयर है।
हैदराबाद की आवाम में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के लिए जो मोहब्बत थी उसमें और इजाफ़ा फरमाया और अल्लाह ने हैदराबाद की आवाम के ज़रिए मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को हैदराबाद की पार्लियामेंट की सीट से एक तारीख़ी कामयाबी से हमको हमकिनार किया। मैं हैदराबाद की पार्लिमानी हलक़े की आवाम का शुक्र शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने यहाँ से अपने इत्तेहाद और अपनी मोहब्बत की बुनियाद पर पाँचवीं मर्तबा यहाँ से मजलिस के उम्मीदवार को कामयाब किया। मैं तमाम अवाम का शुक्रगुज़ार हूँ, ख़ास तौर से ख़वातीन का, महिलाओं का, कि उन्होंने अपने वोट से और अपनी मोहब्बतों से यहाँ से एक तारीख़ी कामयाबी एम I am party को दिलवाई। मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा तमाम उन गयूर नौजवानों का और ख़ास तौर से फ़र्स्ट टाइम वोटर्स का और साथ ही साथ हमारे बुज़ुर्गों का कि उनकी सरपरस्ती शामिल हाल रही और जो यहाँ के मुअज़्ज़िज़ लोग हैं, उलमाए कराम हैं, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ और हर तबक़े के से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। और मैं हमारी पार्टी के तमाम मेंबर्स का, बूथ प्रेसिडेंट्स का, हमारे पूरे एम एल एस का, म्युनिसिपल कॉरपोरेटर्स का, और जिन्होंने उस कड़ी धूप में इस कैंपेन को चलाया, मैं एक एक का शुक्रिया अदा कर, करना चाहूँगा। और हम तमाम की इज्तिमाई मेहनत और की वजह से एक तारीख़ी कामयाबी हमको हैदराबाद के पार्लिमानी हलक़े से मिली है।
मंगलवार को पुणे क्राइम ब्रांच ने पोर्श कार दुर्घटना मामले में दो और व्यक्ति को गिरफ्तार किया। इन पर आरोप है कि इन्होंने ससून जनरल अस्पताल के आरोपी डॉक्टर्स और आरोपी किशोर चालक के पिता के बीच वित्तीय लेन देन को सुविधाजनक बनाने का काम किया, एक अधिकारी ने बताया। अधिकारियों के अनुसार मुंबई से गिरफ्तार किए गए आरोपियों की पहचान अम्मार गायकवाड़ और अशफाक माकंदर के रूप में हुई। इन पर आरोप है कि उन्होंने नाबालिग के रक्त के नमूनों में हेरफेर की और डॉक्टर्स पर दबाव डाला। कट्टरपंथी सिख उपदेशक अमृतपाल सिंह और इंदिरा गांधी के एक हत्यारे के बेटे सरबजीत सिंह खालसा ने पहली बार संसद में प्रवेश किया। अमृतपाल सिंह ने खडूर साहिब सीट से अपने निकटतम प्रतिद्वंदी और कांग्रेस उम्मीदवार कुलबीर सिंह जीरा को एक लाख सत्तानवे हजार एक सौ बीस वोटों से हराया, जबकि सरबजीत सिंह खालसा ने फरीदकोट में आम आदमी पार्टी के करमजीत सिंह अनमोल को सत्तर हजार तिरपन वोटों से हराकर जीत हासिल की। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगन मोहन रेड्डी, जिनकी पार्टी वाई एस आर कांग्रेस राज्य विधानसभा चुनावों में लगभग पूरी तरह से हार गई, उन्होंने कहा परिणाम चौंकाने वाले थे। ये कहते हुए उन्होंने इस परिणाम की उम्मीद नहीं की थी। उन्होंने आश्चर्य जताया कि कई कल्याणकारी योजनाओं को लागू करने और करोड़ों लोगों को लाभ पहुंचाने के बावजूद वाई एस आर कांग्रेस को हार का सामना क्यों करना पड़ा। मीडिया से बातचीत करते हुए जगन मोहन रेड्डी ने जनता के फैसले को स्वीकार किया, लेकिन लोगों, विशेषकर गरीबों के लिए काम करते रहने की कसम खाई। तेलुगु अभिनेत्री हेमा को बेंगलुरु में एक बड़े रेव पार्टी में शामिल होने के आरोप में गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तारी के बाद हेमा को चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया। केंद्रीय अपराध शाखा सी सी बी ने तीन जून को पूछताछ के बाद उन्हें हिरासत में लिया। यह पार्टी उन्नीस और बीस मई को इलेक्ट्रॉनिक सिटी में एक फार्म हाउस में हुई थी, जिसने एक टिप ऑफ के बाद सी सी बी जांचकर्ताओं का ध्यान आकर्षित किया। तेजी से कार्यवाही करते हुए सी सी बी अधिकारियों ने बीस मई को फार्म हाउस पर छापा मारा और एक सौ तीन व्यक्तियों को गिरफ्तार किया, जिनमें हेमा भी शामिल थी, जिनसे छियासी व्यक्तियों ने ड्रग उपयोग के लिए सकारात्मक परीक्षण किया। कांग्रेस की इंदौर में लोगों से नोटा को वोट देने की अपील। उनके उम्मीदवार ने अंतिम समय में पीछे हटे और बाद में भाजपा में शामिल होने के बाद प्रभावी साबित होती दिख रही है। मतगणना के मध्य में इस सीट पर नोटा वोट दो पॉइंट अठारह लाख तक पहुंच गए थे। ये किसी भी लोकसभा क्षेत्र के लिए अब तक का सबसे अधिक नोटा वोट है। नोटा विकल्प को पहली बार दो हज़ार चौदह के आम चुनावों में पेश किया गया था और इससे पहले का सबसे ज्यादा नोटा वोट बिहार के गोपालगंज में इक्यावन हजार छह सौ साठ था।
आई जी आई हवाई अड्डे को एक ईमेल प्राप्त होने के बाद एयर कनाडा की टोरंटो जाने वाली उड़ान में बम होने का दावा किया गया, जिसके बाद उड़ान में दहशत फैल गई। अधिकारियों ने बुधवार को बताया, ये धमकी झूठी निकली। अधिकारियों के अनुसार Delhi international airport limited DIAL कार्यालय को मंगलवार रात दस बजकर पचास मिनट पर एक ईमेल प्राप्त हुआ, जिसमें दिल्ली टोरंटो एयर कनाडा उड़ान में बम होने का दावा किया गया था। सेंसेक्स और निफ्टी ने बुधवार को पिछले ट्रेड में भारी गिरावट के बाद सकारात्मक नोट पर ट्रेडिंग शुरू की, क्योंकि निम्न स्तर पर वैल्यू बाइंग ने बाजारों में तेजी लाई। मंगलवार की तीव्र गिरावट के बाद मजबूत वापसी करते हुए तीस शेयर बी एस ई सेंसेक्स ने शुरुआती ट्रेड में नौ सौ अड़तालीस पॉइंट तिरासी अंक की छलांग लगाई और तिहत्तर हजार तेईस पॉइंट अट्ठासी पर पहुंच गए। एन एस ई निफ्टी दो सौ सैंतालीस पॉइंट एक अंक बढ़कर बाईस हजार एक सौ इकतीस पॉइंट साठ पर पहुंच गया।
Sponsored by Exclusio Acrylic. Innovate your living spaces. Nurani Libas. Ready-made textiles, stitching.
B J P को बहुमत न मिलने पर कांग्रेस ने कहा, ये मोदी की नैतिक हार है। शिवकुमार, हमारे नेता बैठकें कर रहे हैं, राजनीति में कुछ भी हो सकता है। हैदराबाद, बार बार बिजली कटौती पर नागरिकों में नाराजगी। असदुद्दीन ओवैसी ने हैदराबाद संसदीय सीट पर जीत की लय बरकरार रखी। एयर कनाडा दिल्ली टोरंटो उड़ान को बम की धमकी मिली।
Sponsored by Exclusio Acrylic. Innovate your living spaces. Nurani Libas. Ready-made textiles, stitching.
अभी के लिए इतना ही। लगातार खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।